the ranveer show clips में आपका स्वागत है, YouTube का एक इकलौता चैनल जहां आपको हर चीज के बारे में नॉलेज मिलेगी। आई थिंक ये एक लाइफ स्किल होती है, करियर स्किल होती है कि जिस देश में आप रहते हो और हिस्ट्री के किस पॉइंट में आप रहते हो, ये बहुत मैटर करता है फॉर योर फाइनेंशियल स्ट्रैटेजी।
राइट,
और अगर ये जानना है कि क्या ये फाइनेंशियल स्ट्रैटेजी अच्छी है या बुरी है, गवर्नमेंट को थोड़ा सा स्टडी करो, वो किस हिसाब से सोच रहे हैं, करेक्ट?
right, राइट, राइट,
जब आप रेगुलेटर शब्द यूज कर रहे हो, बेसिकली finance मिनिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हो, एम आई राइट?
राइट, राइट।
कुछ बताइए finance मिनिस्ट्री के बारे में।
मुझे लगता है आई थिंक मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है, um, स्पेसिफिकली जो चार पाँच सालों में, uh, इंडियन स्टार्टअप या फिनटेक एज अ इंडस्ट्री जो ग्रो की है, राइट, um, यहाँ पर I think regulators have played a very significant role, right?
मतलब
SEBI, RBI, finance ministry, सारी जगहों पर, राइट? आज एक कंपनी शुरू करना, राइट, उसके लिए इन्वेस्टमेंट लाना, ये सारे प्रोसेसेस बहुत आसान हो गए, राइट? सो मेरा खुद का स्टार्टअप था बिफोर stable money, पाँच साल सात साल पहले। वो कंपनी शुरू करने का प्रोसेस, वो कंपनी बंद करने का प्रोसेस जब हमने कंपनी बंद की थी वर्सेस जो आज है, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इट्स वेरी ईजी, सारी चीज़ें डिजिटल हो गई है। इन्वेस्टमेंट्स लाना आपकी कंपनी को ग्रो करने के लिए बहुत आसान हो गया है। प्लस गार्डरेल्स काफ़ी क्लियरली डिफाइन हो गए हैं। मुझे लगता है पिछले चार पाँच सालों में ये काम बहुत सही हुआ है, जहाँ पर सेबी, आरबीआई, finance मिनिस्ट्री ने गार्डरेल्स क्लियर कर लिए है।
मतलब क्या?
गार्डरेल्स मतलब कि आप क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते, इसको ग्रे नहीं रखा है, ये बहुत ब्लैक एंड वाइट है, राइट?
ओके, कि ये गलत है, ये सही है।
ये गलत है, ये सही है, ये नहीं करना है। एंड मुझे लगता है जहां पर भी डाउट या कहीं बिजनेस करते वक्त, राइट, इन्वेस्टमेंट में स्पेसिफिकली मुझे अगर डाउट आता है, राइट, जहां पर चीज़ें शायद ब्लैक एंड वाइट ना हो, मैं ये देखता हूँ कि कहाँ इन्वेस्टर का बेनिफिट है। You do those things. I think regulators are more supportive of that कि यार जो भी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स है, जो भी सारा ये मिडिल क्लास है, राइट, ये वो अपना जो हार्ड अर्न पैसा डाल रहे हैं इन्वेस्टमेंट्स में, ये पैसा नहीं डूबना चाहिए। सो आई थिंक मुझे लग रहा है कि वो जो गार्ड रेल्स डिफाइन किए, इसकी वजह से बिजनेस करना, काम करना बहुत आसान हो गया है आ, हमारे लिए। एंड जनरली ये जो इंडिया स्टैक्स बने, राइट, आज आप देख लो aadhaar card बना है, पैन डिजिटाइजेशन हुआ है, पेमेंट डिजिटाइजेशन हुआ है, इसकी वजह से चीज़ें इतनी आसान हो गई है। अपने पेरेंट्स के टाइम पे, और मैं ये मेरे फादर की बात करता हूँ, अगर उनको एफडी करनी है तो पहले दो तीन हफ्तों का रिसर्च होता था कि कौन से कौन से बैंक्स में है, फिर वहाँ जाओ, उस ब्रांच मैनेजर से मिलो, रेट समझो, क्या क्या पॉलिसीज़ है वो सारी समझो, फिर बाद में एक अकाउंट खोलो, उस अकाउंट में चेक डालो, फिर दो तीन दिन बाद वो चेक क्लियर होगा, फिर आपकी एफडी बनेगी। आज stable money प्लेटफॉर्म पे आप तीन मिनट में एफडी बुक कर सकते हो। आप ऐप इंस्टॉल करोगे, आपका आधार वेरिफिकेशन ऑनलाइन होगा, पैन वेरिफिकेशन ऑनलाइन होगा, बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन ऑनलाइन होगा, आप पैसे ट्रांसफ़र करोगे, आपकी एफडी बन जाएगी और वो बैंक से रिसीट तुरंत आ जाएगी आपको।
All of this is possible obviously because of the lot of talent that India has built, but a lot of regulation supporting to build this technological stack. Because यहाँ पर बहुत सारी बात आपको जो गवर्नमेंट डेटा से बात करनी होती है, राइट, कि आधार ये इसी का है या नहीं, that verification, those pipes that are built, right, was not possible without regulators, जो दूसरे देशों में नहीं है।
जी, जो दूसरे देशों में नहीं है।
UPI is a revolutionary thing in India, right. आज भी लाइक मैं खुद स्विट्जरलैंड रहा हूँ दो साल, और वहाँ पर पेमेंट अभी भी कार्ड और इतने pin, there is, these things are not simplified.
Okay, ये जो शब्द आप यूज़ कर रहे हो इंडिया स्टैक, एक्चुअली मुझे बहुत सारे सवाल पूछने हैं अभी एफडी से रिलेटेड भी, आ, पर पहले इंडिया स्टैक समझा दो, क्या होता है इंडिया स्टैक?
India stack वो होता है कि यार जहाँ पर इन्वेस्टर या लोगों का data, right, is been stored at one place and can be used securely for all kind of transactions, processing, verification kind of thing, right. आज जो KYC बोलते हैं हम, राइट, नो योर कस्टमर. पहले नो योर कस्टमर का प्रोसेस कैसे होता था? बैंक अगर अगर अकाउंट खोलना है तो वो बैंक एजेंट आपके घर आता था या आप बैंक जाते थे, आप एक पैन आधार का जेरोक्स लेके जाते थे, उस पर साइन करके उनको हैंड ओवर करते थे, वो फिजिकल वेरिफिकेशन होता था। आज वो सारी चीज़ें डिजिटाइज हो गई है। आज आप वीडियो KYC आप ऑनलाइन कर सकते हो, आपका आधार वेरिफिकेशन, आपको कोई भी डॉक्यूमेंट डिजिट फिजिकली सबमिट करने की ज़रूरत नहीं, एवरीथिंग इज बीन डिजिटाइज। और ये जो डिजिटाइजेशन हुआ है, that is India stack. UPI payment, all of that जो अपन ने बनाया हुआ है, I think all of this is helping us to grow very fast. आज पेनिट्रेशन करना इंडिया में, आज stable money पे साढ़े तीन सौ सिटीज़ से लोग एफडीज बुक करते हैं, ये नहीं पॉसिबल था।
ओके दोस्तों, ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।